श्रोताओं, कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारी मेहमान है नलिनीत घिल्डियाल, जो कि सहायक परियोजना निदेशक हैं, जिला मिशन प्रबंधक, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में नलिनीत जी।
बहुत बहुत धन्यवाद अनिल भारती जी।
सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि ये सोशल मोबिलाइजेशन जो कैंपेन है 18 अप्रैल 2023 से चलाया जा रहा है ग्राम्य विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा, ये आम व्यक्ति से क्या समझे?
सोशल मोबिलाइजेशन कैंपेन देश भर के ऐसे गरीब पात्र परिवारों को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत स्वयं सहायता समूहों से जोड़ने का अभियान है, जो अभी तक स्वयं सहायता समूहों में नहीं जुड़े हैं। तो इस अभियान की शुरुआत माननीय ग्राम्य विकास मंत्री जी भारत सरकार के द्वारा 18 अप्रैल 2023 को शुरू किया गया इसे, और ये देश भर में अभियान चलाया जा रहा है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में हर एक पात्र गरीब परिवार को, उससे एक महिला को स्वयं सहायता समूह में जोड़ा जाता है, जिससे कि उनकी आजीविका को मजबूत किया जा सके। तो ये देखा गया कि अभी भी यद्यपि अधिकांश परिवारों को जोड़ दिया गया था, लगभग नौ करोड़ महिलाएँ पूरे देश भर में स्वयं सहायता समूहों से जोड़ी जा चुकी हैं, फिर भी ये लगा कि अभी कुछ परिवार छूटे हुए हैं। तो अब ये अभियान अंतिम अभियान कहा जा सकता है इस दृष्टि से कि अब एक एक परिवार को चेक करना है और ये देखना है कि किसी गरीब परिवार की महिला स्वयं सहायता समूह से जुड़ने से अगर रह गई है तो उसे इस अभियान के दौरान, जो कि 18 अप्रैल से 30 जून तक चलाया जा रहा है, उसे स्वयं सहायता समूह में जोड़ना है।
जी, आपने बहुत विस्तार से बताया हमारे श्रोताओं को और निश्चित तौर पर ये आज़ादी का अमृत महोत्सव भाग दो का एक महत्वपूर्ण चरण इसे हम कह सकते हैं और महिला उद्यमियों ने हमेशा से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है देश के विकास में। वो और आगे कैसे आ सकती हैं और आम महिला इस परियोजना से कैसे जुड़ सकती हैं, ये उद्देश्य है। थोड़ा बताएँ कि हरिद्वार ज़िले की यदि हम बात करें तो इसमें किस तरह से आप आगे बढ़ रहे हैं?
जी, महिला उद्यमिता को विकास करना और उनको महिलाओं की आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाते हुए देश की आर्थिक स्थिति को आगे बढ़ाना, ये इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। और जैसे भारत ने ये अपना लक्ष्य रखा हुआ है सरकार ने कि देश की जो अर्थव्यवस्था है उसे फाइव ट्रिलियन तक पहुंचाना है, तो उसमें ये देश की जो नारी शक्ति है, जो पैंसठ प्रतिशत से अधिक जो आबादी गाँव में रहती है और उसमें भी जो महिलाओं की जो शक्ति है, अगर उसे संगठित कर दिया जाता है और उन्हें आर्थिक रूप से मजबूत किया जाता है तो देश की अर्थव्यवस्था स्वयं ही आगे बढ़ने के लिए बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी। ये इसके पीछे एक सोच है। और हरिद्वार जनपद की मैं बात करूँ तो हरिद्वार उत्तराखंड का एक बहुत ही महत्वपूर्ण जनपद है। आबादी के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व है और हरिद्वार में जो लक्ष्य भी है परिवारों को समूहों से जोड़ने का, वो गत वर्ष भी पूरे राज्य में सबसे अधिक था। तीन हज़ार पाँच सौ छियासठ स्वयं सहायता समूह हमें पिछले वर्ष बनाने थे और इस वर्ष का भी हमारा जो लक्ष्य है स्वयं सहायता समूहों का वो काफ़ी ज़्यादा है और हमें लगभग चालीस हज़ार से अधिक परिवारों को इस साल हमें जोड़ना है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो जो भी परिवार छूटे हुए हैं सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना के सर्वे के आधार पर और जो सर्वे की लिस्ट में नहीं भी थे, एस सी सूची में नहीं भी थे, लेकिन मौके पर वो गरीब परिवार हैं और वो छूट गए थे सर्वे में कवर होना, तो उनको भी इसमें कवर किया जाना है। प्लस इसमें अभी दो चीज़ें और भारत सरकार ने ऐड की हैं। एक तो जो प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थी हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थी, उन परिवारों से एक महिला को स्वयं सहायता समूह के फोल्ड में लाना है। और दूसरा जोड़ा गया है जो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत जो जॉब कार्ड धारक परिवार हैं, उनमें से भी एक महिला को स्वयं सहायता समूह में जोड़ना है। तो अब हमारा दायरा बहुत बड़ा हो गया है किन परिवारों को जोड़ना है। तो अब अगर हम मनरेगा जॉब कार्ड धारक परिवारों को देखेंगे तो बहुत बड़ी संख्या में ऐसे परिवार मिलेंगे। उनमें से कुछ परिवारों से, अधिकांश परिवारों से महिलाएं पहले से भी समूहों से जोड़ी गई थी, जो छूटे हुए हैं उन सबको अब जोड़ना है। तो ये एक वृहद लक्ष्य है और हम हरिद्वार में इसे एक अभियान के रूप में चला रहे हैं, जैसे कि देश भर में चल रहा है। तो इसमें हमारे जो कम्युनिटी कैडर्स हैं, सक्रिय महिला हैं, हमारी सीआरपी हैं, जो कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन्स हैं, और हमारे ग्राम संगठन, क्योंकि जो स्वयं सहायता समूह हैं उनको हम जब संगठित करते हैं तो कम से कम छः समूह में एक ग्राम संगठन बन जाता है। और एक ग्राम संगठन का अर्थ है कि उसमें साठ से सत्तर परिवार जुड़े होते हैं, स्वयं सहायता समूह की महिलाएं जुड़ी होती हैं। और हम छः ग्राम संगठनों को मिलाकर के एक न्याय पंचायत स्तर पर एक संकुल स्तरीय संगठन बनाते हैं, तो उसमें हमारी 600 से अधिक 700 के करीब महिलाएं आप देखिए न्यूनतम जुड़ जाती हैं। तो इतना बड़ा जो हमारा एक संगठन है, वो संगठन भी लीड ले रहा है इस समय कि जो भी छूटे हुए परिवार हैं उनके क्षेत्र में उन सबको चिन्हित करें, चिन्हित करने के बाद उन्हें वो स्वयं सहायता समूह के फोल्ड में लें। इसमें ग्राम प्रधान जी की मदद ली जा रही है, जो वार्ड मेंबर्स हैं उनकी मदद ली जा रही है, क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं, वहाँ के गणमान्य नागरिक हैं गांव के। और एक तरह से ये अभियान क्योंकि सभी गरीब परिवारों को जोड़ने का है तो सभी गांव के लोगों की इसमें सहायता ली जा रही है इस अभियान को सफल बनाने के लिए।
ये जोड़ने की जो प्रक्रिया है वो क्या है?
इसके जोड़ने की प्रक्रिया ये है कि जहाँ पर हमारे ग्राम संगठन पहले से बने हुए हैं, जैसे मैंने बताया कि छह समूह के ऊपर एक ग्राम संगठन बन जाता है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन 2013 से चल रहा है, हरिद्वार में 2016 से चल रहा है, तो बहुत सारे ग्राम संगठन हमारे बने हुए हैं। और उनमें से जो ग्राम संगठन के जो पदाधिकारी हैं उनकी एक सक्रिय महिला है, उनकी सामाजिक मामलों की समिति के सदस्य हैं, ये सब अपने क्षेत्र में हर घर का सर्वे कर रहे हैं कि कौन सा परिवार हमारे समूह में जुड़ने से रह गया है। उस परिवार को स्वयं सहायता समूह के महत्व के विषय में बताते हैं, क्यों उसको जोड़ा जाना है ये बताते हैं।
इसके बाद भी यदि वो महिला तैयार नहीं होती हैं तो वो उनसे, उनको प्रेरणा देते हैं कि आप जुड़ेंगे, अपनी कहानी बता करके उन्हें प्रेरित करते हैं कि कैसे समूह से जुड़ करके वो अपनी छोटी छोटी बचत के माध्यम से अपनी स्थिति को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ सकती हैं, आजीविका को मजबूत करने के लिए कैसे सरकार विभिन्न प्रकार से उनकी मदद करती है, तो उनको वो प्रेरित करते हैं। सारे गाँव में जब वो ये सर्वे कर लेते हैं तो उसके बाद वहाँ पर एक तिथि को ग्राम संगठन की आम सभा का आयोजन किया जाता है।
जी।
उस आम सभा में अध्यक्षता है ग्राम प्रधान जी करते हैं और उस वार्ड के मेंबर्स भी वहाँ पर आते हैं, क्षेत्र पंचायत के सदस्य वहाँ रहते हैं तो वो भी आते हैं और वो मिलकर के उस ग्राम सभा में उन सभी लोगों को बुलाया जाता है जिन्हें समूहों में जोड़ा जाना है। उनको भी बुलाया जाता है जो जुड़ने के लिए तैयार नहीं हैं, जिससे कि उस बैठक में उनसे सभी के समक्ष उनसे ये अंतिम उनकी सहमति ले ली जाए कि वो जुड़ना नहीं चाहते हैं या जुड़ना चाहते हैं और फिर उन जोड़े जाने वाले सदस्यों को जोड़ा जाता है। अगर कम सदस्य हैं, चार पाँच ही मेंबर ऐसे मिले जो छूटे हुए हैं, तो उन्हें पहले से वहाँ बने हुए समूहों में जोड़ देते हैं। अगर दस या उससे ज़्यादा सदस्य मिलते हैं तो उनका नया समूह बना दिया जाता है। तो ये प्रक्रिया इस प्रकार से वहाँ चल रही है, ग्राम प्रधान जी के सहयोग से चलेगी। और जब ग्राम में ये सारा कार्य पूर्ण पूर्ण हो जाएगा, उसके बाद प्रधान जी प्रधान जी के द्वारा एक प्रमाण पत्र भी दिया जाना है कि अब हमारे गाँव के अंदर कोई भी ऐसा परिवार नहीं है जो कि स्वयं सहायता समूह में जुड़ने के लिए पात्र था, लेकिन वो जोड़ा नहीं गया है। तो आप समझ सकते हैं कि ये अभियान जब तक सफल नहीं होता तब तक हम सबका इसमें कितना महत्वपूर्ण दायित्व है।
जी। नलिनी जी, हमारे श्रोताओं को ये भी बताएँ कि जब हम महिला उद्यमिता विकास की बात कर रहे हैं, स्वयं सहायता समूह की बात कर रहे हैं, तो वो कौन से क्षेत्र हैं जिसमें ये स्वयं सहायता समूह कार्य कर रहे हैं?
जी, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का मुख्य उद्देश्य ये है कि ग्रामीण आर्थिकी को मजबूत करना है और उस गाँव को आत्मनिर्भर बनाना है आर्थिक रूप से। और इसके लिए वहाँ की महिला शक्ति को अगर सशक्त किया जाता है तो वो पूरे समाज की धुरी होती हैं, इसलिए वो गाँव को आत्मनिर्भर बनाने में बहुत बड़ा रोल निभा सकती हैं। अब राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की जो विशेषता है वो ये है कि इसमें कोई नई चीज़ उनके ऊपर नहीं थोपी जाती है कि हम कुछ नया एक्सपेरिमेंट उनके साथ कर दें, आप ये कीजिए और इसी के दशा में आगे बढ़िए। इसमें जो उनकी एग्जिस्टिंग लाइवलीहुड एक्टिविटी होती है, यानी जो मौजूदा उनकी आजीविका गतिविधि है जिसको वो पहले से कर रहे हैं, उसी को मजबूत करने के लिए इसमें विभिन्न प्रकार का हस्तक्षेप किया जाता है, विभिन्न प्रकार की सहायता दी जाती है। यदि उन्हें प्रशिक्षण की आवश्यकता है तो प्रशिक्षण दिलाया जाता है, आरसेटी के माध्यम से प्रशिक्षण दिलाया जाता है। विभिन्न रेखीय विभागों, उद्यान, कृषि, सहकारिता, डेयरी, मत्स्य, पशुपालन, इनकी तरफ से प्रशिक्षण दिलाया जाता है उस गतिविधि को और ज़्यादा बेहतर तरीके से और उसमें टेक्निकल इनपुट्स जोड़ने के लिए, एडवांसमेंट्स जोड़ने के लिए। इसके साथ ही उसमें उन्हें जो पैसे की आवश्यकता है उसको आगे बढ़ाने के लिए, तो मार्केट लिंकेज प्रोवाइड करने के लिए उन्हें पहले उन्हें बैंक लिंकेज की सहायता दी जाती है। वैसे एनआरएलएम का अपना एक सपोर्ट होता है जो कि स्वयं सहायता समूह को गठन के तीन महीने बाद रिवॉल्विंग फंड के रूप में दिया जाता है, बीस हज़ार रुपये अब दिए जाते हैं प्रति समूह। और जब समूह छः महीने का हो जाता है तो उसका एक माइक्रो क्रेडिट प्लान बनता है, सूक्ष्म परिवार योजना।
सूक्ष्म परिवार योजना के बाद उस समूह को ग्राम संगठन से जोड़ने के बाद ये बनता है और इसके बाद उस समूह को पिचहत्तर हजार रुपए की पहली किश्त मिलती है सामुदायिक निवेश निधि की। तो ये दो फंड जो एनआरएलएम की तरफ से दिए जाते हैं बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं उस समूह को प्रारंभिक स्तर पर उसको मजबूत बनाने की दिशा में, क्योंकि जो सीआईएफ फंड है पिचहत्तर हजार रुपये प्रति समूह पहली किश्त और दूसरी किश्त में फिर से पिचहत्तर हजार रुपये, तो ये सीआईएफ फंड उसकी आजीविका गतिविधि को मजबूत करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा छह महीने पुराने समूह को हम बैंक लिंकेज करा, तो बैंक लिंकेज का अर्थ ये है कि छह लाख रुपए की उसकी सीसीएल सैंक्शन होती है तीन साल के लिए और उसमें पहले वर्ष के लिए उसको डेढ़ लाख तक की लिमिट बन जाती है। तो डेढ़ लाख की सीमा के अंदर स्वयं सहायता समूह अपने सीसीएल खाते से पैसे का निकासी और लेन देन कर सकते हैं। इसका उपयोग भी वो अपनी कुछ कंजम्पशन पर्पजेज के लिए कर सकते हैं, कुछ आजीविका गतिविधि के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा विभिन्न जो विभाग हैं, जैसे आपका डीआईसी है, उद्योग विभाग है, उसके माध्यम से प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत भी स्वयं सहायता समूह को विशेष सहायता का प्राविधान किया गया है। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना जो माननीय मुख्यमंत्री जी की योजना उत्तराखंड में चल रही है, इसमें भी स्वयं सहायता समूहों के लिए अच्छा सहयोग की व्यवस्था की गई है। मुद्रा योजना में उनको व्यक्तिगत आधार पर भी लोन दिए जा सकते हैं, तो बैंक लिंकेज की पूरी सुविधा उनके लिए है। बहुत सारी प्रकार का सपोर्ट है उनको आजीविका गतिविधि आगे बढ़ाने के लिए। और अब जो है इसमें एक और इनपुट जुड़ गया है, वो है रीप के माध्यम से। रूरल एंटरप्राइज एक्सेलरेशन प्रोजेक्ट है ये ये आईफेड के सहयोग से चलाया जा रहा है, तो ये 2029 तक चलेगा और इसमें उनको मार्केट सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए एनआरएलएम में जो समूह बन चुके हैं, संगठनात्मक ढांचा जो तैयार हो चुका है, उन समूहों को अब आजीविका गतिविधियों को और आगे ले जाने के लिए जो मार्केट सपोर्ट की ज़रूरत होती थी वो रीप के माध्यम से उन्हें प्रोवाइड कराया जा रहा है।
जी जी।
तो अब हम इस दिशा में काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे, ये हमारा मानना है। 2029 तक ये प्रोजेक्ट चलेगा रीप। तो इस बीच में उनको वैल्यू चेन्स क्रिएट करके मार्केट के साथ जोड़ के फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेस सपोर्ट करके पीछे से उनको जो कच्चा माल चाहिए उसकी उपलब्धता सुनिश्चित करा के और जो वो सामान तैयार करते हैं उसको बाजार उपलब्ध कराने की जो व्यवस्था है उसमें रीप के सहयोग से बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है।
आपने लगातार इस क्षेत्र में तरक्की की है, उपलब्धियाँ हासिल की हैं, ख़ास तौर से सबसे ज़्यादा स्वयं सहायता समूह आपने तैयार किए हैं। हम जानना चाह रहे हैं कि अगर हम उपलब्धियों की बात करें आपके स्वयं सहायता समूह की, तो क्या गिनाना चाहेंगे उपलब्धियों के रूप में?
उपलब्धियों के रूप में तो मैं ये गिनाना चाहूँगी पहले तो कि हमारे पास में अब तक हरिद्वार जनपद में लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा समूह बन चुके हैं और अभी भी ये प्रक्रिया हमारी चल रही है। इसमें अब हमारा ये लक्ष्य है इस समय कि हम प्रत्येक परिवार को इसमें कवर कर दें और सैचुरेशन मोड पे अभी हम वर्तमान में काम कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर जो ग्राम संगठन है वो 380 करीब ग्राम संगठन हमारे बन चुके हैं, जिसमें कि दो हज़ार सात सौ बहत्तर के करीब स्वयं सहायता समूह जुड़े हुए हैं। हालांकि प्रत्येक स्वयं सहायता समूह जो छः महीने का हो चुका है उसको ग्राम संगठन से जोड़ा जाना है, तो जो बचे हुए हैं उन सबको भी उसमें साथ मैप किया जाएगा। और हमारी क्लस्टर लेवल फेडरेशंस की अगर हम बात करें, जो कि ग्राम संगठनों का एक संगठन है, दूसरे स्तर का संगठन है, ये हमारे 26 बन चुके हैं अब हरिद्वार जनपद में। वर्तमान में शुरुआती कुछ वर्षों में तो जो पूरा जोर था वो था इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर को डेवलप करने में, यानी संगठनात्मक ढांचा तैयार करने में, सोशल इंस्टीट्यूशन बनाने में, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग में, समूहों के रूप में उनको ऑर्गेनाइज करने में और उनको ग्राम संगठन की स्थिति तक लाने में। तो प्रारंभिक तीन चार वर्ष तो इस कार्य में लगे हैं कि सैचुरेशन मोड पे काम हो, सभी लोगों को समूह से जोड़ा जाए। अब पिछले दो एक वर्षों से आजीविका गतिविधियों के ऊपर काम बहुत अधिक होने लग गया है और जैसे मैंने बताया कि इस वर्ष से क्योंकि यहाँ गत वर्ष से क्योंकि रीप प्रोजेक्ट भी लागू हो गया है तो अब आजीविका गतिविधियों को आगे ले जाने के लिए बहुत बूस्ट हो रहा है, बहुत ज़्यादा उसमें बहुत सारे इनपुट्स दिए जा रहे हैं। तो हरिद्वार जनपद की अगर मैं बात करूँ तो हमारे जो क्लस्टर लेवल फेडरेशंस हैं वो कृषि कार्य में भी महिलाएँ उनमें जुड़ी हुई हैं, जैविक खेती करती हैं वो लोग, सब्जी उत्पादन का काम करते हैं, ऑर्गेनिक टर्मरिक वो लोग तैयार करते हैं, उसको फिर पीस करके वो उस पैकेजिंग के माध्यम से उसे सेल करते हैं। हनी प्रोडक्शन में हमारे स्वयं सहायता समूह काम कर रहे हैं और हस्तशिल्प में बहुत सारे समूह काम कर रहे हैं। जूट के बैग्स बनाना, वाटर बॉटल कवर्स बनाना, फाइल फोल्डर्स जो कॉन्फ्रेंसेज में यूज़ होते हैं उनको ऑर्डर्स भी मिलते हैं इसके। कोविड के दौरान अगर हम देखें तो हमारे स्वयं सहायता समूहों ने बहुत योगदान किया। मास्क तैयार करके दिए उन्होंने, सैनिटाइजर्स बना करके दिए, उन्होंने फेस शील्ड बनाई हैं। कोविड के दौरान स्वास्थ्य विभाग को फेस शील्ड्स की जरूरत थी तो हमारे स्वयं सहायता समूहों ने फेस शील्ड्स तैयार की। और हथकरघा के क्षेत्र में अगर हम देखें तो हमारे नारसन रुड़की में ऐसे समूह हैं जो कि हस्तशिल्प के माध्यम से हैंडलूम के प्रोडक्ट्स तैयार करते हैं, गर्म वस्त्र तैयार करते हैं और वो बाहर मेलों में भी उनको लेकर जाते हैं। हमारे कुछ समूह क्ले पॉटरी का काम करते हैं, मिट्टी के बर्तन बनाने का काम करते हैं और अब क्योंकि इसका प्रचलन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, हमें पर्यावरण की दृष्टि से भी देखें तो प्लास्टिक के सारे कप्स और थर्माकोल के कप्स को इस्तेमाल न करते हुए मिट्टी के ग्लास और उसमें चाय पीने की प्रथा अभी प्रचलन में आई है, तो उसमें भी बहुत बड़ा स्कोप है कि जो हमारे समूह मिट्टी के बर्तन बनाने का काम करते हैं वो उसको आगे बढ़ा सकते हैं। टेराकोटा का काम हमारे स्वयं सहायता समूह करते हैं और उनको बहुत ख्याति प्राप्त है। विभिन्न जो मेले होते हैं, विशेषकर आपके नोएडा में जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला या दिल्ली में होता है, तो उसमें वो जाते हैं और उनके प्रोडक्ट्स की लोग वेट करते हैं कि जब ये लोग आएंगे तो हम टेराकोटा के आइटम्स इनसे खरीदेंगे। तो अभी समूहों का काम अच्छा चल रहा है, लेकिन अभी और ज़्यादा गतिविधियों में उनको मोटिवेट करने की और उसमें उनको लाने की आवश्यकता है, जो कि अब हो रहा है काम। इस वर्ष से हमारा फोकस, क्योंकि जून तक हमारा सैचुरेशन का काम समाप्त हो जाएगा हाउस होल्ड्स को कवर करने का, तो उसके बाद सारा फोकस जो है वो आजीविका गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए रहेगा और जो अभी तक कम स्केल पर भी हैं तो उनको भी स्केलिंग मिलेगा। इसके बारे में हम लोग अभी काम कर रहे हैं, सोच रहे हैं, योजना बना रहे हैं।
नलिनी जी, जैसे आपने बताया कि अब सैचुरेशन की तरफ आप जून माह तक पहुँच जाएँगे। तो जो लोग अभी छूटे हुए हैं, इस कार्यक्रम के माध्यम से अंत में क्या कहना चाहेंगे उनसे?
जी, ये आपका कार्यक्रम भारती जी बहुत ही महत्वपूर्ण मुझे आज महसूस हो रहा है इस वर्तमान संदर्भ में, क्योंकि ये संदेश सभी तक जाना बहुत बहुत ज़रूरी है कि ये जो अभियान चल रहा है, सोशल मोबिलाइजेशन कैंपेन चल रहा है, इसका उद्देश्य ये है कि कोई भी अगर ऐसा गरीब परिवार है, हम में से जो भी इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, उनसे मेरा यही अनुरोध है कि अगर वो जानते हैं कि उनके आसपास कोई ऐसा गरीब परिवार है जो कि स्वयं सहायता समूह से अभी तक नहीं जुड़ा है, तो वे उन्हें प्रेरित करें और उन्हें इस बात की जानकारी दें कि अभी ये अभियान तीस जून तक चल रहा है और वो अपने आसपास, चाहे वो ग्राम प्रधान जी से बताएँ, चाहे वहाँ के वार्ड मेंबर हैं उनसे बताएँ, या जिनको भी वो जानते हैं, जिनको भी वो सूचना दे सकते हैं, वो ग्राम पंचायत के कार्यालय में जाकर के बता सकते हैं, उनको समूहों से जोड़ा जाएगा। और उनको ये भी जानकारी दी जाए कि हमारे जो कैडर हैं और हमारे समूह की सक्रिय महिला है या ग्राम संगठन के पदाधिकारी, वो आजकल इसका सर्वे कर रहे हैं, तो उनको वो इस ये ना समझें कि ये कौन आ गए हैं, क्या आ गए हैं, हमें कुछ ठगने के लिए तो नहीं आ गए हैं, ये बिल्कुल ना सोचें। वो अपना परिचय उनको देते हैं और उन्हें अपने बारे में बताते हैं और इस अभियान के विषय में बताते हैं, तो उन्हें आश्वस्त होना चाहिए कि भारत सरकार के द्वारा ये अभियान चलाया जा रहा है, उन्हें किसी को कुछ देना नहीं है। उन्हें समूह में जुड़ने के बाद में केवल अपने लिए ही अपनी बचत करनी है। न्यूनतम दस रुपये से भी अपनी बचत वो हफ्ते में कर सकते हैं। सिर्फ एक बचत की आदत उनके अंदर विकसित हो, इसलिए उनसे ये कहा जाता है कि आप दस रुपये की बचत करें, तो उन्हें इसमें सहयोग करना है। और हम में से जो भी जानता है उसके आसपास कोई परिवार छूटा हुआ है, प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभार्थी है या मनरेगा जॉब कार्ड धारक है, उसको हमें प्रेरित करना है कि वो समूह से जुड़ जाए और इस अभियान का को सफल बनाने में मदद करे और अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर करने की दिशा में वो इस अभियान से अवश्य जुड़े, यही मुझे कहना है।
नलिनी जी, आज आप इस कार्यक्रम में आई और आपने सोशल मोबिलाइजेशन कैंपेन के संबंध में बहुत विस्तार से हमारे श्रोताओं को जानकारी दी। निश्चित तौर पर ये जो जानकारी आपने दी है, इसका लाभ हमारे श्रोता उठाएँगे और इस अभियान को सफल बनाएँगे। आपका आकाशवाणी स्टूडियोज आने पर बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।